आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है और इस लेक्चर से हम आज एक नई टॉपिक की शुरुआत करने जा रहे हैं वह है हमारा डेटा हैंडलिंग अश्वार। लग डेटा हैंदलिंग के लिए आजब अगर लग लोग देटा को क्यार करते हैं अब जब डेटा हमारे पास आज आता है तो हमको उसको अपने आर डेटों के ओदर रेड करना होता है वह क्यों जैसे कि अगर हम कहें कि कोई डेटासेट हमारा अपने स्प्रेडशीट में है अर्थात की तैसे MS-Excel Software में तयार किया गया है कोई Excel फाइल है कोई हमारी Tabular Data फाइल है कोई हमारी TXT फाइल है त्यादी तो इन सभी के अपने अपने formats होते हैं जो आंतरिक होते हैं जिस प्रकार से आप अगर कोई भी Excel फाइल को अगर नोट पैट में खोलने के कोशिश करें तो आपको देखें कुछ आपको अलग-अलग से उसमें कुछ करेक्टर्स दिखाई पोलेंगे क्यों उनका अपना एक अंतरिक structure होता है जिसके द्वारा उनका वहां पर उस फाइल को तैयार किया जाता है अब जब उस फाइल को आप आर्ट सॉफ्ट्रेयर में आप लाने की कोशिश करते हो तो आर्ट सॉफ्ट्रेयर का जो environment है जो उसका structure है वो पहले से बिलकुल अलग है तो क्या करना होगा उस फाइल को वहां से उठा करके आर्ट सॉफ्ट्रेयर के अंदर इस पकार से लेकर के आना है कि उसकी जो data values है व हम अपनी excel फाइल, txt फाइल, csv फाइल या हमारे जो भिन भिन सॉफ्ट्रेयर होते हैं like as sps, minitab, itiadi उनकी फाइल को हम यहां पर आर्ट सॉफ्ट्रेयर के अंदर read कर सकते हैं और जब हम उस फाइल को उस सॉफ्ट्रेयर से उठा करके अपने इस आर्ट सॉफ्ट्रेयर के command ck हम सभी को उनके उपर इस्तमाल कर सकते हैं तो आज हम इस lecture में आपको csv फाइल और txt फाइल, अर्थात जो हमारी comma separated value files होती हैं और जो हमारी text data files होती हैं उसके बारे में हम बताने के कोशिर करेंगे तो जैसा कि आपने देखा है कि यह csv files क्या होती है csv file के अंदर जो भी हमारी values होती हैं उनको हम comma के द्वारा usually separate कर देते हैं और जो हमारी tabular data files होती हैं उनको हम usually dot txt file करते हैं और उनके अंदर एक खास बात यह होती है कि वो हमारी जो data हमारा rows और column में इस प्रकार से arrange होता है कि हर row एक किसी particular observation को पूरी खरीके से दिखाती है और हर एक row में हमारे पास जितनी भी data fields होती है वो हर रो के लिए समान होती है यह कुछ उसी प्रकार का हमारा अधारन है कि अगर हमारे पास पास student है suppose student number one two three four five और उनके हमारे पास physics chemistry maths के number है तो मैंने क्या किया कि मैंने पहले column में physics second column में mathematics third column में chemistry के number लिख दिये तो इसमें से क्या हुआ हर एक student के हमारे पास तीन fields है physics chemistry mathematics और उसका जो data मैंने पहली row में मैंने अपने पहले student का data लिख दिया दूसी row में दूसरे student का data लिख दिया और इसी प्रकार से पांची रो में मैंने पांच विस्ट्विन का डेटा मैंने लिग दिया है तो उस डेटा को हम अपने आर सौफ्टेर में किस प्रकार से रीट करें वह आपको यहाँ पर समझना है और यहां पर हमने आपको इस कार को समझाने के लिए अपने कुछ छोटे चोटे उदारान करियार के हुए हैं और वह जो हमारी फाइल्स हैं वह मैंने अपने इस कंप्पुटर में एक पर्टिक्लिर लोकेशन पर रिस्टोर कर लिया है वह मैं आपको दिखाऊंगा बहुती चोटी चोटी फाइल्स हैं आप उसको खुद भी टाइप करके करियार कर सकते हैं और हम उन फाइल्स का यहां पर इस्तमाल करेंगे तो चलिए हम इस lecture को start करते हैं और हम आपको इस तरह-तरह की files को किस प्रकार से access किया जाता है वो बताते हैं लेकिन सबसे पहले हम आपको एक और बात बता दे जो हम आपको यहाँ पे दिखाने वाले हैं कि जो अमारी files होती हैं, हम अपने सारे operation जो हैं, उन सारी सारी files को अपने इस hard disk पर store कर दें और फिर उनको access करें, या हम उन files को किसी internet site के ओपर भी store करके वहां से हम उनको access कर सकते हैं तो हम आपको यहां भी दिखाएंगे कि एक मैंने file है, मैंने अपने home page पर upload कर दी है करना है, वह आप करते रहीं, वह आपकी इच्छा है, तो चलिए हमें से lecture को आरम करते हैं, देखते हैं कि इन files को किस प्रकास से यहां पर handle किया जाता है तो सबसे पहला तो कार आपको यह करना है कि आपको अपनी एक working directory को set करना होगा तो आपको पता है कि working directory को set करने के लिए हमारा command होता है setwd और यह हम पहले कर चुके हैं, set working directory और उसमें हम double quotes के अंदर अपनी उस file या data set की location को लिख देते हैं उसी परकार से मैंने अपने computer यहां पर c colon पर एक r course नाम की folder क्यार कर लिया और उसके अंदर मैंने अपनी files को copy कर दिया है और वहीं से हम अपने इस course में सारे-सारे operations करेंगे तो इसलिए मैंने यहां पर लिख दिया setwd और साथ में इस folder का address दे दिया जब आप इसको अपने computer पर करेंगे तो आपको ही भी location में आप अपना folder क्यार कर लिए जहां से आपको अपनी files को access करना है तो ऐसा नहीं है कि आपको ऐसा ही करना है उसके बाद में अगर आपको यह देखना है कि आपकी working directory क्या है तो आपने करके रखा हुआ है कि आपको पता है कि इसका command होता है हमारा getwd और फिर parenthesis लिखेंगे तो आपको यह directory मिल जाएगी तो सबसे पहला कार आपको करना है कि आपको अपनी working directory को set करना है अब इसके बाद अब हम अपने इस concept की बात करते हैं कि मुझे different तरिकी की data files को import करने की क्या शक्ता पगती है तो आपको यह पता है कि हमारा जो भी data होता है उसको हम different करीके की files में store कर सकते हैं और suppose की वह files आपकी computer पर हैं और यह जो हमारी files के format हमारे अलग लग हो सकते हैं जैसे comma separated value data file tabular data file और txt data file और spreadsheet अरथा जैसे कि Microsoft Excel के द्वारा को हमारी file करी गई होती है यह जैसे extension होता है .xlsx या .xls right यह हमारी HTML table files होती है यह हमारे data files ऐसी होती है जो हमारे किसी और software like as a, जैसे SPSS है, Minitab है, वहां से आई होती है SPSS और Minitab हमारे Stasis के software होते हैं और उसके अंदर भी हम अपने data को handle करते हैं और उसके अंदर अपने statky के जो functions हैं उनको इस्तमाल करने के लिए हमको किस प्रकार से मैंने data को वहां पर arrange किया है उसी data को हम अपने art software के अंदर भी लेकर के आना चाहते हैं right तो इसके लिए आपको हम अपनी computer से file को read करने के पहले यह बता दे कि अगर मुझको अपनी किसी file को किसी internet site से access करना है तो इसको किस प्रकार से किया जाए तो इस बात को दिखाने के लिए मैंने काम किया है मैंने अपने homepage पर एक मैंने file को upload कर दिया है तो यह हमारे homepage का address है home.iatk.ac.in.shalab और वहाँ पर मैंने एक R course नाम की डिरेक्टिव बना दी है और उसके अदर मैंने अपना data दिया हुआ है munich data.asc तो यह क्या है यह जो munich शहर है जर्मनी में यह वहाँ पर कुछ हमारे house rent से related कुछ एक file है लेकिन उसे आपको कोई फरक नी परिता है आपके लिए खाली बस आपको इतना देखना है कि यह इस file के अंदर कुछ हमारा numerical data है और यह file यहाँ पर computer पर नहीं है यह हमारी internet की site पर है और उसको हम वहाँ से site से अपने इस R software के अंदर हम उसको direct read कर सकते हैं और उसको हम यहाँ पर store कर सकते हैं अपने R software के अंदर और उसके उपर हम अपने भिन-भिन करीके के जो भी operation से उनको कर सकते हैं तो यह car किस प्रकार से किया जाए यह मेरा यहाँ objective है तो दिखिए कि जो मारी file है इसको read करने के लिए हमें command use कते है read.table और फिर हम parenthesis में लिखते हैं file is equal to और यहाँ पर हम अपने इस पूरे पूरे address of file name को यहाँ पर लिख देते हैं double quotes के अंदर और उसके बाद हम यहाँ पर लिखते हैं header is equal to 2 अब यह read.table क्या होती, file क्या होती, header क्या होती इसके बारे हम अभी इसी lecture में आगे पगले वाले हैं लिकिर हम आपको सिर्फ यहाँ पर यह दिखाना चाहते हैं कि हम इस file को internet site से यहाँ पर direct read करके हम इसको अपने R के अंदर store कर सकते हैं तो इस file को store करने के लिए मैंने यहाँ पर नाम दे दिया data munich right अब हम आपको दिखाते हैं कि जड़ा सा इस file को जब हम अपने R software में किस प्रकार से read करेंगे तो सबसे पहले तो हम आपको दिखा देते हैं कि यह file कहां पर देखी है तो हम इसको internet explorer में यहाँ पर अपनी site में आपको दिखाते हैं तो यह देखी यह देखी यह देखी यह देखेंगे कि यह बड़ी file है तो लेकिन इसकी value क्या दी है इससे कोई आपको मतलब नहीं होना चाहिए मैं तो खाली आपको यह दिखाने की कोशिश कर रहा हूं कि आप इसको अपने R software में किस प्रकार से handle कर सकते हैं तो देखी यह वाली file का जो नाम और address मैंने copy कर लिया और इसको मैंने अपने R software में किया तो देखी इसने यहां पर इसको data munich इसने इस file को यहां पर read कर लिया देखा आपने यह बहुत बड़ी सी file है तो आपको यहां पर पूरी नहीं दिखाई पग रही है लेकिन अप अगर देखेंगे आप अगर तो आपको यह रीख किए इस तरह से पूरी file यह आप को डिखाई पड़ेगी आपको यह तो इस तरह से मैंने मैने देखी इस पूरी पural को मैंने यहां पर आपको लोट कर लिया है अब उसके बाद में अगर आपको अगर कभी भी इसको अगर कार आपको करना इसके उपर है तो आप इसको डेटा म्यूनिक के नाम से कॉल कर सकते हैं और इसमें से जो भी आपको अपने mathematical operation करने हैं या different तरीकिक operation करने हैं आप उनको बहुत आराम से यहां पर कर सकते हैं तो अब हम चलिए अगली बात करते हैं कि अगर हमको एक comma separated value को अगर read करना है तो उसको हम किस प्रकार से करेंगे तो जो comma separated values की file होती है उसके अंदर क्या होता है usually हमारी जो values होती हैं उनको हम comma के द्वारा separate कर देते हैं कॉमा के अलावा भी हमारे पास काई options होते हैं लेकिन at this moment हम लोग खाली अपने .csv की बात कर रहे हैं बाद में हम आपको इसके बारे बताएंगे तो देखिए इस read.csv को file को read करने के हमारा command होता है read.csv और फिर उसके बाद हम double quotes में उस file का नाम लिख देते हैं और extension भी साथ में लिखेंगे .csv और इसके पहले मैंने जो भी मैंने उधारन लिया उसको read करने के लिए मैंने अपनी working directory को यहां पे आप देखिए मैंने एक यहां पे छोटी सी file क्यार करी है वह मैं आपको दिखाता हूं इस file का नाम मैंने दिया example1.csv और इसको मैंने यहां पे कमाल लिखा read.csv और double quotes के अंदर इस file का नाम दे दिया और इसको मैंने store कर दिया एक variable में जिसका नाम मैंने दिया है data data तो देखिए पहली बात तो यही आती ही पहले मैं आपको दिखा दूए देखिए यह हमारी यहां पर आर कोर्स की डिरेक्ट्री बनी आप इसका address यहां पे देख सकते है अब उसके बात हम इस फाइल में आप यहां पर देखेंगे यहां पर हमरे पास example 1 और example 3 दो फाइल से तो अभी हम example 1 को यहां पर देखिए खोलते हैं अब इसको यह जो वैल्यू मैंनने लिए है आसान लिये से इनके नमबर ली है जयसे कि आपको ध़्यान मे रहे हैं पहली कॉलम में जो वैल्यू जो वैल्यू थ्न काउलम में 1,10,100 डूसरे में 220,200 बेसे कि आपको समझ में आजए तो चलिए अब हम जड़ा सा इन वैल्यूस को हम अपने यहां पर आर सॉफ्ट्वेयर में पगले की कोशिश करते हैं तो देखिए आपको मैंने इसका एक्जैंपल 1.CSV का स्क्रीन शॉट भी दे दिया है यहां पर देखिए इस तरह की वैल्यूस आपको आपने देखिए आपको क्या दिये हैं यहां पर क्या है Esther यह कॉलम्लम आंपको क्या दिए हैं यह नहीं क्या Link को कडिए होगकी तो मैंने का दिया TOP .csv और parenthesis में लिख दिया मैंने example1.csv और दोनों को double quotes के अंदर बन कर दिया तो और जो भी इसका outcome आएगा वो हमारे मैंने date के अंदर data के अंदर store कर दिया तो अब देखिए यहां पर एक तो सवाल यही आता है कि यह दो नाम क्यों चाहिए तो देखिए यह जो example1.csv file है यह तो हमारी जो कोई और एक software है जो की .csv file को handle कर सकता है यह उसके लिए क्यार करी गई है अब उसी file को अगर मुझको एक अच्छित करीके से उसकी information कोई ना महां से खतम हो जाए और उसको हम अपने और के अंदर handle कर सके इस कार को करने के लिए मैंने read.csv का command use किया और उसके बाद यह जो हमारी file का internal structure है वो बदल जाएगा और अब यह data नाम के variable के अंदर store हो गई और यह जो हमारा file name होगा data यह हमारा R के साथ में compatible है हम इसको R के अंदर handle कर सकते हैं right तो अब देखिए जब आप अपने R console पे करेंगे तो देखिए आपको इस तरह का output मिलेगा कि यह data को जब आपने किया तो देखिए इस प्रकार की आपकी value आ गई अब जना से यहां पे आपको कुछ ध्यान देन है कि यहां पे क्या देखिए हो रहा है और यह एक इसका screen shot भी है अब ज़्यासा आप ध्यान दीजिए यह आपकी जो original file थी तो यह तो यहां पे values आपकी एक से शुरू हो रही है और पांस तक रहती है और इस तरह के तीन column है और जब आप data का output देखेंगे तो इसमें से यह X1, X10, X100 यह कहां से आगए और यही काम आप अगर देखेंगे इसके अंदर भी जो अपने screen shot में भी इसमें भी आपको दिखाए देगा कि ऐसा ही है और साथ ही आप अगर एक और अंतर देखेंगे कि जो आपकी value है शुरू हो रही है वो है जैसे एक, दो, तीन, चार, पा तो यहां हो रहा है और इसका क्या मतलब है यह तो आपने जिस प्रकार का data आप चाहते थे आप ने उसको किसी और प्रकार से बदल दिया है तो यह कैसे हो गया तो यह सब जड़ा हमारे छोटे-छोटे सवाल है जिनकों मूं समझने की कोशिश करते हैं तो अब अगर आप के brother को आपको दिया हुआ है मैंने अपको आपको Jáपको पता है कि जब हमने आपको दारंग दिया थे कि मैंने अपने students के number जो भी है physics, chemistry और maths के number लिखे हुए है तो मैंने पहली रो में लिख गया था physics, chemistry, maths और फिर यहां पर मैंने उनके number दे दिये थे 20, 40, 60, 25, 30, 70, 90, 80, 60, इतियारी, यह मारी पहली रो हो गई, दूसरी यह हो गई, तीसरी यह हो गई, फोर्थ यह हो गई, अब बचे यह बता कि यहां पर यह पहली रो जो आपने लिखी हुई है, यह क्या पहली रो है, यह पहली रो थोग लिए है, इसको तो बोलता है header, right, और R क्या कर रहा है, R यह समझ रहा है कि पहली रो में जो भी value दी है, यह आपके में header की value है, और इसलिए, इसने header को एक नाम दे दिया है, औ और इसने क्या किया कि जो आपका पहली रो में values थी, 110, 100, उसके आगे यहां पर उसने इस संख्या के पहले उसने x लगा दिया है, और इसने यह जो x1, x10, x100 है, यह उसने header के नाम दे दिया है, अथा जो header के अंदर उसने दे दिया कि यह जो variable है 2345, इस variable का जो column name है x1, 20, 30, 40, 50 का जो column name है वो है x10, और 200, 300, 400, 500 का जो column name है x100, right, चलिए इसको करने के पहले जरह हम आपको पहले R software में इस car को करके दिखा दे, so that कि आप और हम एक साथ ही आगे बलते हैं, right, तो सब से पहले मैंने अपनी यह जो working directory है, इसको मैंने देखिय कर लिया, अब आपको देख इस data वाली file को मैंने यहां पर store कर लिया, अब आपने देखा कि आपको data file किस पर कासे मिल रही है, यहां पर x1, x10, x100 आ गया, और यही हमारे जीवन की समस्या है कि यह कहां से आ गया, लेकिन अब उसका मैंने आपको उसका current भी बता दिया कि यह क्यों हो रहा है, तो अब द नहीं करिए अभी तक कि आपके data में कोई header है या नहीं और जब अगर header नहीं है यहां है या अगर है तो आर इस बात को कैसे पैचानेगा, आर को तो कोई कोई एक default फैसला करना पड़ेगा, तो उसने फैसला कर लिया है कि हर एक file में header होता है, तो इस फाइल के अंदर भी header ह होगा और इसलिए उसने पहली रो में जो भी नाम दिये थे उसको उसने header की तरह treat कर लिया, अर्थात अगर आपको इस समस्या का समधान करना है, तो आपको यहां पर एक option देना पड़ेगा, जिसके द्वारा आप यहें बता सकें अपने R software को कि क्या इस file में header है या नहीं, तो इस कार को करने के लिए हम चाह करते हैं, हम एक option का use करते हैं header, h-e-a-d-e-r, right, और इसको हम अपने read.csv command के अंदर, parenthesis के अंदर हम data file को लिखने के बाद में, हम यहां पर header के बारे में लिखते हैं कि यह हमारे दो value ले सकता है, true या false, तो अगर यह हम कहते है, header is equal to true, इ उसको जो हमारा data है, जो हमारा R software है, उस data file को उस परका से read करेगा, और अगर हम बोलने हैं, header is equal to false, अथात की उस file में header नहीं है, तो फिर उसमें से R software, उसमें तो header को read करने के कोशिश नहीं करेगा, और जो पहली रो है, उसको वो header के form में change नहीं करेगा, तो अब देखी हम क्या करते हैं, कि हम देखिए हमारी स्वाली file में जो अभी हमने example 1.csv लिया है, इसके अंदर तो header है ही नहीं, तो मैंने यहां पर लिग लिया, header is equal to false, और फिर से मैंने देखिए इस data को read किया, तो देखिए क्या आ गया, read.csv को मैंने इस्तेमाल किया, और file name और header is equal to false को इ outcome ऐसा आ गया, इसने देखिए जो आपकी value थी पूरी की पूरी एक से पांस तकी और दस से पचास तकी और सौ से पांसो तकी जो आपने यहां पर value ली थी, यह पूरी पूरी value इसने आपको यहां पर दे दी, और उसके साथ ही, उसने क्या किया कि जो इसका, जो इसकी पहली रो है इस वाली पहली रो में इसने यह जो V1, V2, V3 इसने इनके कॉलम के नाम खुद बखुद दे दिये यह आपको कॉलम 1 का नाम हो गया, यह कॉलम 2 का नाम हो गया और यह कॉलम 3 का नाम हो गया तो इसने V1, V2, V3 इसने सोय उस data file में columns के नाम दे दिये अब देखिए जब इसने नाम सोय दे दिये हैं तो आपको नहीं लगता है कि ये नाम कुछ ऐसे होने चाहिए जो आपके साफ से हो और जो आपको समझ में आए तो हमने क्या किया कि हमने इनके जो भी नाम को change करने की कोशिश कर है तो देखिए यहां पर मैं आपको screenshot दिखा दूं आगे बगने के पहले देखिए यह आपका original data file थी और यहां से आपने जब इसको header equal to false के द्वारा read करने की कोशिश करी तो इसने देखिए आपको यहां पर यह सही data read कर लिए और साथ में इसने column name दे दिए V1, V2, V3 और ह हम इस समसा का समधान करते हैं कि अपने इस फाइल के अंदर अपने column names को किस प्रकास से change किया जाए तो देखिए अब column का नाम बदलने के लिए यह वाला कारतवा पहले पी कर चुके हैं और आपने एक command पहाता names उसके दौरा हम इसका नाम बदल सकते हैं तो मैंने उस command को य कोई भी जो भी नाम देना चाहते हैं वो मैंने एक data file में लिख दिया column 1, column 2, column 3 तो column 1 हमारा पहले column को नाम, column 2 हमारा दूसरे column को नाम और column 3 हमारा तीसरे column का नाम हो गया और इसको मैंने अपने इस data के ओपर operate करवा दिया अब देखिए जो आपको outcome मिलेगा उसमें इस प्रकार से आपने इसका अपना नाम भी चेंज कर लिया तो देखिए यह था आपका v1, v2, v3 और अब आपका हो गया column 1, column 2, column 3 तो तो चलिए जड़ा सा आगे बगने के पहले हमें इस operation को जड़ा सा our software में आपको हम करके दिखाते हैं कि इसको किस प्रकार से किया जाए तो चलिए सबसे पहले हम अपने इस command में जड़ा सा header के option को भी इस्तेमाल करते हैं right और मैंने यहाँ पर लिख दिया save header is equal to false देखिए और जैसी मैंने header is equal to false दिया तो देखिए इसका data की value बदल गई और जो उपर आपने देखा था पहले कि यहाँ पर इसमें से column names आ रहे से x1, x10, x100 अब वह हो गया v1, v2, v3 right और अगर इनी v1, v2, v3 को आप अगर बदलना चाहते हैं तो आप यहाँ पर अपना जो names का command है आप उसको इस्तेमाल कर लिजिए तो आप जब भी आप यहाँ पर अपना names का आप जब इस्तेमाल करेंगे तो आपने इसमें नाम दे दिए इसके column 1, column 2, column 3 देखिए इसके बाद आप data देखिए तो क्या हो गया पहले आपका था v1, v2, v3 और अब आपका हो गया column 1, column 2, column 3 तो आप आपने देखा कि इस प्रकार से आपने इस csv file को read कर लिया और अगर आप यह बाद समझने की कोशिश करिए तो आपने किया क् यह जो csv file है यह आपकी आपके computer में रखी थी और इसका format कुछ और था लेकिन आप उसको आपने R software में call कर लिया है और इसके बाद में जो भी यह values आई हैं उसके उपर आप अपने operation खुद बखुद कर सकते हैं और वह operation के command तो आपको पहले से मालूम है जैसे हमदारे के ल नाम है data और वहां से आप column one में जो values हैं इनको access करना चाहते हैं तो अब यह तो आपने अभी पड़के रखा था एक lecture पहले ही आपने कि अगर मुझे किसी variable की values को अगर मुझे access करना है तो हम उसमें data का नाम लिखेंगे data जो भी हमारा नाम है उसके बाद dollar sign लगाएंगे औ और उसके बाद में column जो भी मरे variable का नाम है column one उसको हम लिख देंगे तो देखा आपने कहा column one तो देखिए इसने आपको यह one two three four five दे दिया और उसी प्रकास से आपने कहा यहाँ पे column two तो इसने आपको 20, 20, 30, 40, 50 दे दिया और जब आपने कहा column three तो इसने आपको 100, 200, 300, 400, 105 दे दिया आप अगर इसी पर आप अगर माली जी कि आप अपना arithmetic mean निकलना चाहते हैं तो आप इसमें लिख दिये mean और देखिए यह आपको इसका mean मिल गया तो आप आपने देखा कि जिस प्रकार से आपने पहले सारे के सारी operation करे हुए थे यह सारे operation अब यहाँ पर कार आ अब इसके बाद में जैसा मैंने बताया कि प्राया CSV फाइल में जो हमारी comma separated values होती हैं लेकिन comma के अलावा भी हम कई सारे separators का इस्तमाल कर सकते हैं तो अगर आपकी फाइल में comma के अलावा कोई और separator अगर इस्तमाल किया गया है तो इस फाइल को किस प्रकार से read किया जाए उसके बारे में हम यहां पर बाद करते हैं तो अब जैसे हमारे पास एक option होता है SEP जो हमारा short form है separator का यह हमारा word है separator और इसका short form ले लिग दिया है SEP और आप अगर माल लिजिए कि आपकी जो file tab delimited है अर्था जो उसमें से दो values हैं उनको tab के द्वारा अलग-अलग किया कि यह हमारी file में data tab के द्वारा delimit किया गया है और हम यहां पर अपना जो command था read.csv और साथ में यहां पर data file का नाम है उसमें हम add कर देंगे tab is equal to backslash t और उसको double course में लिग देंगे और इसका जो भी output आएगा आप उसको एक नए variable में store कर सकते हैं उसी प्रकार से अगर आपकी values किसी blank space के दौरा अगर अलग-अलग करी गई है delimit करी गई है तो उनको कैसे handle किया जाए तो उसके लिए हमारे पास हम यहां पर लग देंगे step is equal to double course में लिख देंगे blank space तो इसमें से जो भी आपका data file में जो भी values होंगी वो आपकी data के files को भी जो भी आप भी आफशकता है आप उसको इस्तिमाल कर सकते हैं तो अब आपने खेखा की CSV file को read करने के लिए हमने कुछ options के बारे में यहां पे बात करी है जो हमारे common operations होते हैं और आगे भी हम देखेंगे कि हमको अगर भिन-भिन प्रकार की files को अगर read करना है तो यह options हमारे वहां भी काम में आएंगे जैसे कि header is equal to true or false separator के बारे में जो हमने बात करी है यह हमारे पास वहां भी काम आएंगे तो अब आपका main काम यह रह गया है कि आपके पास अगर किसी और format की file आती है तो उसको हम read करने के लिए R में कौन सा command use कर रहे हैं तो चलिए इसी बात को आगे बहाते हैं और हम जड़ा से अब अपनी एक tabular data file को की बात करते हैं कि जो हमारी tabular data file को किस पकार से read किया जाए तो जो tabular data files होती है यह हमारी text file होती है और उनका format बहुत ही आसान सा होता है कि हर एक line में एक record होता है और हर एक record के अंदर जो number of fields होती है वो हमार बराबर होती है और जो उसमें से values लिखी जाती है उनको हम tab, colon, comma, space रतियादी के द्वारा अलग-अलग कर सकते हैं और हर एक record में हमारे पास number of fields होती है बराबर होती है जैसे अभी जो मैंने आपको धारा लिया था कि मैंने maths, physics और chemistry के number लिके हैं और यहां पे हमारे पास student ह है 1, 2, 3, 4, 5 तो अब अगर आप अगर देखेंगे तो हर एक row में एक-एक student का data है और हर एक student का हमारा data तीन-तीन fields पर है math, physics, chemistry, math, physics, chemistry and so on. तो हर एक student चाहिए student number one हो चाहिए दो हो उसका math, physics और chemistry में data अबलेबल है, right. इस प्रकार का जो हमारा कबूले data होता है उसको हम यहां पे अपने art software में किस प्रकार से read करें यह सवाल हमारे सामने है. तो इस तरह की text file को या table of data को read करने के लिए हमारे पास command होता है read.table और हम क्या करते हैं कि read.table को लिख करके उसको फिर हम parenthesis में double quotes के अंदर अपना जो भी file name है extension के साथ में .tx थी उसको हम लिख देते हैं. और इसके बाद हम उस file को read कर लेंगे. तो देखिए आपको यहां पर दाहरान दिखाने के लिए मैंने एक चोटी सी एक data file क्यार करी है और चलिए मैं आपको यह पहले data file दिखा देता हूँ. इसको मैंने example 3 का नाम दिया हुआ है और यह आप देखेंगे कि यह हमारे इसी आर कोर्स folder के अंदर ही है example 3 देखिए यह है यह मैं दिखा रहा हूँ. अब इसको आप अगर खोलेंगे तो इसको देखेंगे तो यह देखेंगे आपके file ऐसी है इसमेंसे यह जो values हैं इनको हमने एक blank space के दोरा अलग-अलग किया गया है और अब देखेंगे यह values हमारी वही है जो हमने अभी अपने CSV file में use करी थी और यह मैंने जान करके किया राइट तो और अगर आप अगर यहां पर देखेंगे तो इसी का आपको screenshot भी मैंने यहां पर दिया है जिससे कि आपको समझने में आसानी हो जाए राइट यह इसका screenshot है राइट तो देखेंगे यह आपका data है अब ज़रासा इसी data को हम अपने art software में पढ़ने की कोशिश कर इसके लिए हम command लिखते हैं यहां पर read.table और फिर जो इस file का नाम है example3.tx थी उसको मैंने double quotes के अंदर लिख दिया और साथ में हमारे जो separator क्या है यह एक blank space है राइट जैसी हम इसको यहां पर read करने की कोशिश करेंगे देखिए हमको इस प्रकार का outcome यहां पर मिल जाएगा अब आपको पता है कि यह V1, V2, V3 क्या आ रहा है और यह देखिये क्या है यह आपका है data जो आपने enter किया था यहां पर और इसके साथ में यह जो आपका है V1, V2, V3 क्या है यह आपका column number one का नाम है V2 आपका column number two का नाम है और V3 आपका column number three का नाम है जो our software ने automatically उनको दिया है आप अगर चाहे तो आप इसको चेंज भी कर सकते हैं राइट और देखिए यह आपका स्क्रीन शॉर्ट है देखिए री डॉट टेबल एक्जैंपल 3.txt separator is equal to within double quotes blank space और देखिए यह आपका outcome आ गया, यह आपकी columns के राम आ गया अब ज़रह से हम आपको यही कार आ ज़रह सा आर सॉफ्यर में करके दिखाते हैं तो देखिए मैंने इसको यहां पे इस command को कोपी कर लिया और और आप हम यहां पर आते हैं अपने इस आर सॉफ्यर के प्रकार से आ गया और इसके अंदर भी आप अगर किसी वेरिबिल को अगर कॉल करना चाहें अगर तो देखिए डेटा डॉलर अगर आप इसका नाम ही बदलना चाहते हैं आपका दिये वी वन ऐसी आप कर देंगे वी तू तो आपको देखिए पहले और गुस्वे कॉलम का ड कि यहां भी काम कर जाएगा और आप देखिएंगे कि आपका जो नाम है अब यह कॉलम वन कॉलम टू कॉलम थ्री हो गया पहले क्या था वी वी तू वी थ्री और इसी में आप अगर मान लिए कि अपने इस किसी पर्टिकुलर डेटा को आप अगर कॉल करना चाहते हैं जैस अगर अपने दूसरे कॉलम को निकलना चाहते हैं तो देखिए खटी आ गया और तो इस तरह कि आप अपने जो भीन भीन ऑपरेशन्स हैं उनको आप यहां पर बहुत आसानी सिकर सकते हैं राइट तो चलिए अब हम इस लेक्चर में यहां पर रुकते हैं और आपने देख सकते हैं तो यहां पर आज मैंने आपको जो भी CSV फोरमेट होता है टेबलर फोरमेट होता उसके बारे में बताया है अब देखिए मैंने आपको डेटा फाइल को रीट करना बता दिया अब उसमें से आपके पास जो भिन भिन प्रकार के ऑपरेशन्स होते हैं वह तो हम को यहां पर किस प्रकार से लेकर के आ सकते हैं यह आपको देखना है अब जी कैसे कि मैंने आज अगर csv और txt की बात करी है तो आपको इसके उपर कोई उधारा ने करना चाहते हैं तो आपके पास कोई ना अगरी एक्सल फाइल होगी आप एक्सल फाइल को आप सेव एस txt या सेव एस csv कर लीजे और उसी फाइल को जड़ा सा आर्क सौफ्ट्रेयर में रीड करिए उसमें से किस प्रकार से हम उनके जो वैरेबल से हम उनको बहा निकाल सकते हैं उसके उपर हम अपने भिन भिन करा क इत्यादी इत्यादी आप उनको निकाल सकते हैं और उसके साथ ही आप जिस प्रकार का का आप पहले करते थे एक्सल में या स्प्रेशीट में आप उसी कार को जड़ा सा आर्क सौफ्ट्रेयर में करने की कोशिश करिए और देखिए कि आपको वही और कम मिलता है तो आप इ कर देखिए और देखिए और कम किके साथ है आर्क संपनावा है और कम में आपको उसके साथ है तो आपको वही और करो डर कम मिलता हैं और देखिए और. झाल